किसान संगठनों के साथ हम हमेशा रचनात्मक धंग से सकरात्मक धंग से किसान संगठनों को ये बात समझना बहुत जरूरी है कि जो कानून की बात की जा रही है वो कानून के बारे में इस तरीके से कोई निर्णाय नहीं लिया जा सकता है जिससे की बाद के दिनों में सब के लिए बगार सोची समझी इस्तिती के बारे में लोग आलोचना करें बल्कि हमें यह कोशिस करना चाहिए कि हम इसके सारे पक्षों का ध्यान रखे और उस पर चर्चान दूसरी बात कि किसानों को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा खास करके वैसे संगठनों के नेताओं को जो किसान संगठन से जूड़ करके इस तरह की बाते कह रहे हैं तो आम जन जीवन को बाधीत ना करे आम जन जीवन किसी तरह से परिशान नहों एक सामाने लोगों के लिए कठिनाई पैदा करना मैं समझता हूं कि इससे समस्या का समाधान के बजाए समस्या और अधिक उलस्ति है इसलिए मैं किसान संगठनों से यही आज भी निवेदन करूंगा कि जो बाचीत का माहूल है उसको बनाए रखे और बाचीत करते हुए हम समाधान का रास्ता मजबूत करते हुए लेकिन यहां पर विपक्षी पार्टी हो राहूल गांधी यह कह रहे है कि किसान के सब पक्ष में है वो जो अंदोलन कर रहे है उसके भी पक्ष में है तो यहां राजमीती भी बहुत जादा थे लोगे लगता है ऐसे मोहल में शांति हो पाएगा देखे मैं किसान संगठनों को यह कहूंगा कि किसी राजमीत से प्रेरित होकर नहीं बलके किसान और किसान परिवारों की चिंता लगातार सरकार की है और करेगे किसान संगठनों को इस बात का ध्यान रखते हुए कि हम लगातार इस बात को ध्यान में रखें कि आसामाने इस्तिती पैदा करके किसी का समाधान नहीं हो सकता अगली बैठक का भोगली पाता है अगली बैठक कोई पताएंगे